आइए अब हम दूसरे उद्देश्य के बारे में चर्चा करते हैं। दूसरा उद्देश्य, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि इसका दूसरा उद्देश्य है सामाजिक उद्देश्य, जिसे हम इंग्लिश में सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कहते हैं। देखिए बच्चों, जितना बड़ा ये शब्द है उस पर उसकी ज़िम्मेदारी भी उतनी ही है, क्योंकि जैसे कि आप जानते हैं व्यवसाय जो है, कोई भी व्यवसायी जब व्यवसाय शुरू करता है तो वह जो रिसोर्सेस यानी संसाधन जो लेता है वो कहाँ से लेता है? वो जो ये संसाधन होता है समाज से ही लेता है। अब जो व्यवसायी होता है उसका एकमात्र कार्य जो है उत्पाद या सेवा प्रदान करना ही नहीं है, इसके अलावा उसकी और भी कई जिम्मेदारियां हैं समाज के प्रति। अगर हम देखें तो समाज में रहकर ही जो व्यवसायी है वो क्या करता है, आर्थिक उत्पादन करता है, विनिमय करता है, वितरण करता है। इसीलिए उस व्यवसायी को अपने समाज को बदले में देने के लिए उस जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको अनुभव करना बहुत ज़रूरी है और उसको अनुभव करते करते अपने उन उत्तरदायित्वों को पूरा करना भी बहुत ज़रूरी है। एक विद्वान ने कहा है कि व्यवसाय के सामाजिक उत्तरदायित्व का क्षेत्र बहुत व्यापक है। आइए अब हम उन कुछ उत्तरदायित्वों को एक एक करके समझते हैं। पहला उत्तरदायित्व हम देखते हैं, या पहला बिंदु कहता है कि रोजगार के अवसर उपलब्ध कराना। अब कोई व्यवसाय शुरू हो रहा है तो उसमें लोगों की ज़रूरत होगी, तो ये व्यवसाय का मुख्य उद्देश्य होता है कि व्यवसाय ऐसा शुरू करे जिससे कि वह सामाजिक उत्तरदायित्व भी पूरा कर सके। अब वो किस तरीके से कर सकता है कि वह लोगों को क्या कर सकता है, रोज़गार प्रदान कर सकता है, हर लेवल पे लोगों को ले सकता है। जितनी व्यक्तियों की उसकी व्यवसाय में आवश्यकता है उतने व्यक्तियों को वो रोज़गार दे सकता है, जिससे क्या होगा, रोज़गार मिलने से उनको वेतन मिलेगा और वेतन मिलने से उनके दैनिक जीवन में क्या होगा, सुधार आएगा, वह धन कमाने लगेंगे, इससे वह अपने परिवार की देखभाल कर सकते हैं और खुद की देखभाल भी कर सकते हैं। हम अगले बिंदु की ओर बढ़ते हैं जिसे कहते हैं उत्तम वस्तुओं का उत्पादन करना। ये भी एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जो क्वालिटी है, यहाँ हम प्रोडक्ट्स की क्वालिटी के बारे में बात कर रहे हैं कि हम जो क्वालिटी है उसको हमेशा मेंटेन रखें। एक व्यवसायी जो है अपने उत्पाद की क्वालिटी को हमेशा बनाए रखे, लेकिन उसका जो मूल्य है वो इतना ना बढ़ा दे कि जो उपभोक्ता है वह न ले पाए। यही इसका तीसरा बिंदु है जो कि कहता है कि उचित कीमत पर माल उपलब्ध कराना। यस, आप क्वालिटी तो अच्छी कर रहे हैं, लेकिन साथ-साथ अगर उसकी वैल्यू या उसका कॉस्ट इतना इंक्रीज़ कर देंगे जिससे कि आपका कस्टमर या आपका उपभोक्ता अगर उस वस्तु को खरीद ही नहीं पाएगा तो इससे आपका जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है या सामाजिक उद्देश्य है वो पूरा नहीं होगा। हम अगर अगले बिंदु को देखें, अगला बिंदु कहता है राष्ट्रीय साधनों का उचित उपयोग करना। अब हम समाज में रहते हैं, जो व्यवसायी है या हम हैं, समाज के संसाधनों का उपयोग करते हैं। तो एक व्यवसायी को यह सोचना चाहिए कि हम उन संसाधनों को इतनी अच्छी तरीके से इस्तेमाल में लाएं कि उनका संपूर्ण इस्तेमाल करें और किसी भी चीज़ का नुकसान ना हो। तो इस बिंदु में यही कहा गया है कि राष्ट्रीय जो संसाधन है या राष्ट्रीय साधन है उनका उचित उपयोग करना बहुत ज़रूरी है। अगला बिंदु कहता है कि सरकार से उचित संबंध रखना। देखिए, आजकल हम देखें तो सरकार का जो हस्तक्षेप है वो हर क्षेत्र में, मतलब वो अपने दायित्वों को अच्छे से समझ रही है कि कहीं पर भी ऐसी क्रिया ना हो जिससे कि जो हमारी जनता है वो परेशान हो। तो इस दायित्व को केवल सरकार को ही नहीं समझना है, इसके साथ-साथ व्यवसायी और आम जनता को भी यह जानना है कि उनके दायित्व क्या हैं, वो किस तरीके से अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी या सामाजिक उत्तरदायित्व को पूरा कर सकते हैं। व्यवसायी क्या कर सकते हैं, सारी क्रियाएं जो व्यवसाय चलाने के लिए ज़रूरी है उनको वैधानिक रूप से चला सकते हैं। सरकार ने किसी प्रोडक्ट के लिए जो क्वालिटी का स्टैंडर्ड रखा है, प्रमाप रखा है, उन प्रमापों को पूरा कर सकते हैं। सरकार ने जो नियम कानून बनाए हैं उन नियम कानून का फॉलो करते हुए क्या कर सकते हैं, वे अपने व्यवसाय को आगे बढ़ा सकते हैं। तो इस तरीके से वह सरकार के साथ अपना उचित संबंध बनाए रख सकते हैं। हम अगले बिंदु की ओर बढ़ते हैं। उसमें लिखा है वस्तुओं की निरंतर पूर्ति। देखिए, वस्तुओं की कमी कभी नहीं होनी चाहिए। वस्तुओं की आवश्यकता के अनुसार उनका उत्पादन चलते रहना चाहिए और साथ ही साथ उनकी जो प्रोडक्ट की क्वालिटी है, मतलब उनके जो जिस क्वालिटी में पहले मिल रहा था प्रोडक्ट, वो क्वालिटी हमेशा मेंटेन रहनी चाहिए या बनी रहनी चाहिए। हम अगले बिंदु की ओर बढ़ेंगे। अगला बिंदु कहता है कि प्रमापित वस्तुओं का उत्पादन करना। हमेशा क्या करना है, जो स्टैंडर्ड्स यानी प्रमाप तय किए गए हैं उसी प्रमाप के अनुसार उन वस्तुओं का उत्पादन करना है। उनकी क्वालिटी या उनके तय किए गए प्रमाप से नीचे नहीं जाना है, मतलब प्रोडक्ट की या वस्तुओं की क्वालिटी ख़राब नहीं होनी है। जब भी वस्तुओं का उत्पादन करना है तय किए गए प्रमापों के तहत ही उन वस्तुओं का उत्पादन करना है।
अगला बिंदु कहता है, और ये अंतिम बिंदु है, ये कहता है कि सभी स्तर के उपभोक्ताओं की आवश्यकता को ध्यान में रखना। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप एक इसे छोटे से उदाहरण से समझें तो कुछ इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि अगर आप देखें तो कुछ प्रोडक्ट्स या कुछ उत्पाद ऐसे हैं जो कि आपको छोटे-छोटे सैशे में भी मिलता है। जो लोग बड़े-बड़े पैकेट्स नहीं खरीद सकते, मान लीजिए आप डिटर्जेंट का ही ले लीजिए, जो व्यवसायी हैं या अच्छे घर से लोग हैं वो बड़े पैकेट में डिटर्जेंट ले जाएंगे, लेकिन फिर जो लोग मध्यम वर्गीय हैं वो क्या करेंगे, उसका आधा किलो या एक किलो का पैकेट ले लेंगे। लेकिन वही जो लोग रोज़ कमाते हैं या हम उन्हें श्रमिक भी कह सकते हैं, उन्हें वो प्रोडक्ट अगर उतना महंगा तो वो ले ही नहीं पाएंगे, तो वो क्या करेंगे, छोटे-छोटे पाउच या सैशे में मिलेंगे। तो इस तरीके से क्या हम समझ सकते हैं इस उदाहरण को लेते हुए कि सभी स्तर के उपभोक्ताओं की आवश्यकताओं को ध्यान में रखना है। हमने क्या किया या उस व्यवसायी ने क्या किया कि अपने प्रोडक्ट, सेम प्रोडक्ट को तीन चार भागों में डिवाइड कर दिया, सबके स्टैंडर्ड्स कि जो लोग जिस स्तर के हैं वो उस स्तर से इस वस्तु को खरीद सकते। इससे क्या हुआ कि उसके उपभोक्ता, नंबर ऑफ कस्टमर्स भी बढ़ गए उसके, ठीक है, क्षेत्र भी बढ़ गया, मतलब हर मिडिल क्लास भी लेने लगा, लोअर क्लास भी लेने लगा और हाई क्लास भी लेने लगा, सारे लोग उसके प्रोडक्ट्स को या उत्पाद को खरीदने लगे। तो बच्चों इस तरीके से हम इन बिंदुओं को फॉलो करते हुए या कोई भी व्यवसायी इन बिंदुओं का पालन करते हुए अपने सामाजिक उद्देश्य को पूरा कर सकता है। बच्चों आर्थिक और सामाजिक उद्देश्य के बाद आइए अब हम देखते हैं कि मानवीय उद्देश्य क्या हो सकते हैं। अगर हम इसे मानवीय उद्देश्य जैसे कि स्पष्ट है अपने शब्द से ही कि, कि व्यवसाय का जो उद्गम है वो मानव से ही हुआ है और मानवीय क्रियाओं के बदौलत ही ये व्यवसाय शुरू हुआ है और साथ ही साथ ही आगे बढ़ रहा है। मतलब जितनी भी एक्टिविटीज़ होंगी उसमें जो है ये मानव इन्वॉल्व रहेगा या ह्यूमन बीइंग उसमें जुड़ा रहेगा। तो यहाँ पर उनके लिए लाभ देखना, उनका, उनको एक प्रकार का सम्मान देना और उनकी नीड्स क्या है, उनकी इच्छाएं क्या है, उनको संतुष्ट करना, ये सारी चीज़ें इसके अंतर्गत आती हैं। आइए अब हम इसको कुछ बिंदुओं के माध्यम से समझते हैं कि मानवीय उद्देश्य क्या होते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि मानवीय उद्देश्यों के अंतर्गत जो होता है वो विनियोजकों को उचित प्रतिफल देने से है। मतलब जितने भी हम एक व्यवसाय में व्यवसायी जितनी भी लागत लगाता है, ठीक है, उस लागत के बाद जो लाभ अर्जन होता है, लाभ अर्जन के बाद जो हमें या व्यवसायी को एक्स्ट्रा इनकम होती है, उसको अपने मैनेजमेंट में किस तरीके से अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट करना है, क्योंकि यही वह विनियोजक होते हैं या मैनेजमेंट के अंदर के लोग होते हैं जो क्या करते हैं, ये शेयर होल्डर्स हम कहना चाहते हैं, जो कि दोबारा उस कंपनी में अपने पैसे लगाएँगे और उस कंपनी को आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहित करेंगे। आगे हम देखते हैं कि पूर्तिकर्ताओं को उचित कीमत दी जानी चाहिए, फिर कर्मचारियों को उचित मान सम्मान, भत्ते आदि देने चाहिए। समय समय पर उन्हें उचित मान सम्मान तथा मानवीय व्यवहार भी प्रदान करना चाहिए। अगर हम उसकी बात करें तो कर्मचारियों को कार्य करने की उचित तथा श्रेष्ठ वातावरण भी प्रदान करना चाहिए। दुर्घटनाओं और अन्य प्रकार के संकटों की रोकथाम के लिए ऐसी एक्टिविटीज़ परफॉर्म करनी चाहिए या उस पर ध्यान देना चाहिए। कर्मचारियों के शिक्षण तथा प्रशिक्षण की व्यवस्था करनी चाहिए। श्रम कल्याण सामाजिक सुधार की व्यवस्था करनी चाहिए और रोजगार के नवीनतम अवसर प्रदान करने चाहिए। तो ये कुछ मानवीय उद्देश्य थे जिनका पालन करना चाहिए एक व्यवसायी को व्यवसाय करते हुए। अब हम आगे बढ़ते हैं कि राष्ट्रीय उद्देश्य क्या है। देखिए बच्चों, हम जानते हैं कि आज सरकार का हस्तक्षेप हर क्षेत्र में है और सरकार का उत्तरदायित्व या उनकी जिम्मेदारी ये है कि न केवल आंतरिक तौर पर बल्कि बाह्य दृष्टि से भी, बाह्य शक्तियों से भी क्या करना है, अपने देश की सुरक्षा करना है। आंतरिक तौर पर जो समस्याएँ आती हैं उनको भी हल करना है और बाह्य शक्तियों से आने वाली समस्याओं को भी हल करना है। तो इनके लिए क्या करना ज़रूरी है, इनके लिए ऐसी फैसिलिटीज़ या ऐसे कर्तव्यों या ऐसी क्रियाओं का पालन करना चाहिए जिससे कि क्या होगा, हम सरकार की मदद कर सके हमेशा। उसके लिए हम छोटी-छोटी एक्टिविटीज़ परफॉर्म कर सकते हैं जो इन्हें सरकार ने नियम कानून बनाए हैं उसके अंतर्गत ही हम क्या कर सकते हैं, हम व्यवसाय कर सकते हैं। उन सभी नियम कानूनों का पालन करते हुए हम अपने व्यवसाय को आगे बढ़ा सकते हैं। कालाबाजारी, जमाखोरी, इन सब क्रियाओं से दूर रहकर हम अपने देश की अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाने में अपना योगदान दे सकते हैं। तो बच्चों आइए हम एक एक करके देखते हैं कि हम किस तरीके से इस राष्ट्रीय उद्देश्य को पूरा कर सकते हैं। लेकिन उसके पहले एक मैं डेफिनेशन देना चाहूँगी या कथन बताना चाहूँगी जो स्वर्गीय लाल बहादुर शास्त्री जी ने कहा था। उनके अनुसार सरकार के लिए उससे अधिक प्रसन्नता की और क्या बात हो सकती है कि व्यवसाय अथवा उद्योग धंधे अपने बदलते हुए सामाजिक उत्तरदायित्व को समझे और निभाएं, ताकि सरकार उद्योग पर नियंत्रण रखने की अपेक्षा उनको सहायता पहुँचाने वाली साधनों पर अधिक ध्यान दे सके।
तो ये स्वर्गीय लाल बहादुर शास्त्री जी का कथन था। अब इसको जानने के बाद आइए हम चलते हैं उन उद्देश्यों की तरफ और जानते हैं कि वह उद्देश्य क्या-क्या है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस स्क्रीन पर जो लिखा है कि पहला जो उद्देश्य है वो यह है कि सरकारी नियमों का दृढ़ता से पालन करना, जैसे मैंने आपको बताया। दूसरा है करों का भुगतान समय-समय पर किया जाना। तीसरा है संयंत्र की उत्पादन क्षमता का पूर्णतम उपयोग करना। चौथा है आर्थिक नियोजन में सक्रिय सहयोग देना। फिर है देश की सीमित साधनों का सर्वोत्तम उपयोग करना। फिर है कीमतों में स्थिरता बनाए रखना। भ्रष्टाचार, घूसखोरी, मिलावट, जमाखोरी और आदि इस तरह की प्रवृत्तियों से दूर रहना। और इसके साथ साथ हम एक चीज़ और ये जान सकते हैं कि जो हम वेस्ट करते हैं, अननेसेसरी जो वेस्टेज करते हैं, हम वो भी नहीं करना चाहिए, उससे भी बचना चाहिए। अगर हम ये वेस्ट नहीं करेंगे तो जो प्रोडक्ट हम वेस्ट कर रहे हैं वो इन फ्यूचर भविष्य में हम उसको इस्तेमाल में ला सकते हैं। और हर एक व्यक्ति अगर ये वेस्ट करना बंद कर दे इस देश का, तो क्या हो जाएगा, उन छोटी-छोटी बचत से क्या कर सकते हैं, हम एक बहुत बड़ी बचत कर सकते हैं और उसको अपने भविष्य के लिए क्या कर सकते हैं, सुरक्षित रख सकते हैं। तो बच्चों इस तरीके से हमने इन चार उद्देश्यों के बारे में अच्छी तरीके से जाना और समझा। आइए अब हम आगे बढ़ते हैं, व्यावसायिक क्रियाओं का वर्गीकरण देखते हैं, यानी क्लासिफिकेशन ऑफ business एक्टिविटी। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये जो क्लासिफिकेशन दिया हुआ है, इसमें आप देख रहे हैं कोई भी व्यवसाय है वो दो चीज़ों से मिलकर बना हुआ है, उद्योग और वाणिज्य। व्यवसाय को हम कहते हैं इंग्लिश में बिजनेस, और ये दो चीज़ों से मिलकर बना हुआ है, इंडस्ट्री एंड कॉमर्स। अब सबसे बड़ी बात आती है कि ये उद्योग क्या है और ये वाणिज्य क्या है, अर्थात ये इंडस्ट्री क्या काम करती है और ये कॉमर्स का क्या काम है। तो अगर सिंपल भाषा में या बहुत ही साफ सुथरी सरल भाषा में अगर हम कहें तो उद्योग का काम है उत्पादन संबंधित क्रियाओं को करना, मतलब उत्पादन करना, और वाणिज्य यानी कॉमर्स का क्या काम है, उत्पादित वस्तुओं को कारखानों से उपभोक्ताओं तक पहुंचाना। तो बहुत ही सिंपल परिभाषा है कि उद्योगों का काम है कि वस्तुओं का क्या करना, जो कच्चे माल है उसको प्रोसेस करके क्या करना है, फिनिश्ड गुड या अंतिम उत्पाद में परिवर्तित करना। और वाणिज्य का काम है, वाणिज्य का काम है कि उस अंतिम उत्पाद को क्या करना है, उपभोक्ताओं तक पहुंचाना है। तो व्यवसाय जो है इन दो शब्दों से मिलकर बना है, उद्योग और वाणिज्य। अब हम अगर व्यावसायिक क्रियाओं को समझें तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये चार्ट, व्यावसायिक क्रियाओं को दो भागों में बांटा गया है, उद्योग और वाणिज्य।
वाणिज्य की तरफ हम देखें तो वाणिज्य को व्यापार और व्यापार में सहायक क्रियाओं के अंतर्गत बांटा गया है। तो आइए हम सबसे पहले देखते हैं कि उद्योग क्या है। अब जैसे कि आपने जाना कि उद्योग क्या है, उद्योग का अर्थ क्या है कि उद्योग में क्या होता है, रॉ मटेरियल यानी कच्चा माल लिया जाता है और कच्चे माल को प्रोसेस करके, मतलब उस पर क्रियाएं करके, उसको परिवर्तित करके फिनिश्ड गुड यानी अंतिम उत्पाद में परिवर्तित किया जाता है। ठीक है, कहाँ परिवर्तित किया जाता है? संयंत्र में या प्लांट्स में या मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में परिवर्तित किया जाता है। तो अगर हम इसको जानें, इस एक्टिविटी को या इस क्रिया को करने के लिए जो इकाइयाँ आगे बढ़कर काम करती हैं उन्हें हम कहते हैं औद्योगिक इकाइयाँ। ठीक है, और ये जो उद्योग हैं इनके अलावा जो कुछ सेवा उद्योग इनकी मदद करते हैं, जैसे कि आप जानते हैं बीमा उद्योग, इसके साथ साथ ट्रांसपोर्टेशन के जो उद्योग है वो, बैंकिंग उद्योग, ये सारी चीज़ें, वेयर हाउसिंग उद्योग, तो ये सारी जितनी भी चीज़ें हैं ये जो होती है इनकी मदद करती हैं, ये सेवा उद्योग के नाम से जानी जाती है। उद्योगों में ही देखें तो उद्योगों को तीन प्रकार का माल होता है। एक तो उत्पादक माल होता है जिसे हम उत्पादक एवं पूंजीकृत माल कहते हैं। दूसरा माल होता है उपभोक्ता माल और तीसरा माल होता है मध्यवर्ती माल। अब उत्पादक माल क्या होता है? इनमें बच्चों उन चीज़ों को बनाया जाता है या उन वस्तुओं का उत्पादन किया जाता है जो भविष्य में आगे चलकर दूसरे संयंत्र में उत्पादन के लिए उपयोग में लाई जाएंगी। जैसे कि मशीन, एक संयंत्र में या एक प्लांट में क्या किया गया, मशीनों को बनाया गया। ठीक है, अब उन मशीनों को दूसरे संयंत्र में ले जाया गया जहां पर उन मशीनों की आवश्यकता है कि रॉ प्रोडक्ट को या जो रॉ मटेरियल कच्चा माल है उसको किस में कन्वर्ट करना है, फिनिश्ड गुड में यानी अंतिम उत्पाद में बदलना है। तो यहाँ पे जो पहले संयंत्र में माल बना था यानी मशीन, उसको कहा गया उत्पादक माल। हम अगले जो है उद्योग की तरफ चलते हैं या अगले माल की तरफ चलते हैं, वो है उपभोक्ता माल। ये जो होता है सीधा कंज्यूम कर लिया जाता है या सीधा इसका उपभोग कर लिया जाता है। इसमें इसमें कौन-कौन से उदाहरण देख सकते हैं? इसमें आप उदाहरण ले सकते हैं, ब्रेड का उदाहरण ले सकते हैं, आपने जो वस्त्र पहने हुए हैं उसका उदाहरण ले सकते हैं। इसके अलावा आप दवाइयों का उदाहरण ले सकते हैं। तो कुछ ये जो उदाहरण हैं, ये उदाहरण होते हैं उपभोक्ता माल के। हम अगले माल की ओर चलते हैं और उसको देखते हैं क्या है वो मध्यवर्ती माल। अब इसमें क्या होता है, इसमें जो होता है कुछ कच्चे माल के साथ अन्य केमिकल या अन्य तरह के किसी एलिमेंट को मिला करके एक नया तरीके का की वस्तु या प्रोडक्ट को बनाया जाता है जो कि यूज़ में लाई जा सके या उपयोग में लाई जा सके। इसको हम रबड़ जो हम यूज़ करते हैं उसका एक बहुत ही अच्छा उदाहरण है। प्लास्टिक, ये भी इसका बहुत ही अच्छा उदाहरण है। तो बच्चों इस तरीके से हमने क्या देखा, उत्पादक माल, उपभोक्ता माल और मध्यवर्ती माल। तो इस तरीके से हमने इन तीनों मालों को बहुत अच्छे तरीके से उदाहरण के माध्यम से जाना है। अब हम देखते हैं कि उद्योगों के प्रकार क्या है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, उद्योगों के प्रकार को इस चार्ट के द्वारा शो किया जा रहा है। आप देख रहे हैं उद्योगों के प्रकार, इसमें उद्योगों को तीन भागों में बांटा गया है, प्राथमिक उद्योग, गौण उद्योग, तृतीयक श्रेणी उद्योग, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी। ठीक है, अब इसमें प्राथमिक उद्योग जो दिख रहा है उसमें आपको दिख रहा है कि इसे प्राथमिक उद्योग को भी दो भागों में बांटे हैं, जननिक उद्योग और निष्कर्षण उद्योग, और गौण उद्योग को निर्माण उद्योग और रचनात्मक उद्योग। और उसी तरह तृतीय क्षेत्र में आप देख रहे हैं कि उद्योगों में इसको विभक्त नहीं किया गया है। तो आइए हम प्राथमिक उद्योग होते क्या हैं, उसमें जननिक उद्योग और निष्कर्षण उद्योग क्या होता है देखते हैं। प्राथमिक उद्योग वे उद्योग होते हैं जो कि प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करके कच्चे माल को तैयार करते हैं और इस कच्चे माल को वो किनको देते हैं, अन्य उद्योगों को देते हैं, ताकि वे अन्य उद्योग इस कच्चे माल को उपयोग में लाएं और किसी नए प्रोडक्ट का या कुछ नया, अ, नई वस्तु उत्पादित करें या उसका कहीं और उपयोग में लाएं। तो आइए देखते हैं कि इसमें जो जननिक उद्योग होता है वह क्या होता है। जननिक उद्योग जैसे कि शब्द से स्पष्ट है, इसमें उन वस्तुओं का उत्पादन होता है जो, जो कि पशु, पशुओं से रिलेटेड हो या फिर पौधों से रिलेटेड हो। मतलब कहने का पूरा का पूरा प्रकृति से ही इसमें एक्सट्रैक्ट लिया जाता है या प्रकृति से ही इसमें पूरा निचोड़ लिया जाता है। अगर हम पशुपालन की बात करें तो जैसे भेड़ होती है, भेड़ को पाला जाएगा, भेड़ को पालेंगे तो उसमें से क्या निकलेगा, वूल निकलता है, मतलब हम ऊनी कपड़े पहनते हैं। अब उन, उस ऊन को हम इस्तेमाल में लाते हैं। उसी तरह हम क्या कह सकते हैं, ऐसे और भी पशुपालन है, जैसे मुर्गी पालन होता है। मुर्गी पालन से क्या होता है, अंडे मिलते हैं, तो वहाँ से भी रॉ मटेरियल लिया गया और भेज दिया गया अन्य उद्योगों के पास, कुछ प्रोडक्ट बनाने के लिए, कुछ मार्केट में सेल करने के लिए। और ऐसे ही पौधारोपण, वृक्षों को रोपित कर लिया जाता है, फ्रूट्स यानी फलों मिलते हैं, या फिर उसके छोटे-छोटे रोप निकाल करके क्या किया जाता है कि प्लांटेशन यानी कि पौधों के रोपण की क्रियाओं को आगे बढ़ाया जाता है। तो इस तरह के जो उद्योग हैं उनको हम कहते हैं जननिक उद्योग। हम आगे बढ़ेंगे। निष्कर्षण उद्योगों में क्या होता है, भूधल से हम खनन करके क्या करते हैं, जो रॉ मटेरियल है या कच्चा माल है उसको निकालते हैं और उस कच्चे माल को क्या करते हैं, फिर वो कच्चा माल निकाल करके हम दूसरे उद्योगों को देते हैं। तो यहाँ पर निष्कर्षण उद्योग आता है। इसमें खनन की जैसी एक्टिविटी होती है, क्रियाएं होती हैं और इसके अलावा कृषि भी इसकी एक क्रिया होती है। तो इस तरीके के उद्योगों को क्या कहा जाता है, निष्कर्षण उद्योग। हम आगे बढ़ते हैं, गौण उद्योग यानी सेकेंडरी उद्योग की तरफ बढ़ते हैं, जिसमें पहला है निर्माण उद्योग। इसमें कैसे समझ सकते हैं आप, जैसे कि गन्ने को लें हम, गन्ने को जब फैक्ट्री में ले जाया जाता है तो रॉ मटेरियल क्या हुआ, गन्ना, उसको पूरा प्रोसेस किया तो फिर क्या उससे निकली, चीनी या गुड़। तो इस तरह के उत्पादन कार्य जहाँ पर होते हैं वहाँ पर निर्माणी कार्य होता है। जैसे कि सीमेंट भी एक इसका अच्छा उदाहरण है, कपड़ा भी इसका एक अच्छा उदाहरण है। तो निर्माण उद्योग जो होता है वो गौण उद्योग का पहला प्रकार है। हम दूसरा प्रकार अगर देखें तो कहता है रचनात्मक उद्योग। रचनात्मक उद्योग को देखें तो उसमें भवन, सड़क, पुल इत्यादि इन तरह की चीज़ें बनती है। रचनात्मक उद्योगों में क्या होता है, दूसरे उद्योगों से प्राप्त रॉ मटेरियल से उनको जोड़ करके फिर क्या बनाया जाएगा, रचना की जाएगी किसकी, भवन की, सड़क की, पुल की। अब अगर हम गौण उद्योग को अच्छे से जाने तो इसमें जो पहला निर्माणी उद्योग है उसको चार भागों में विभक्त किया गया है। पहला है विश्लेषण उद्योग, दूसरा है प्रावर्धिक उद्योग, तीसरा है सम्मिश्रण उद्योग और चौथा है संयोजन उद्योग। जो विश्लेषण उद्योग है, जैसे मैंने आपको बताया क्या किया जाता है, कच्चे तेल को निकाल करके बड़ी-बड़ी मशीनों में डाला जाता है और उसको विश्लेषित करके अलग-अलग किया जाता है। केरोसिन निकाला जाता है, उसमें से पेट्रोल निकाला जाता है, उसमें से डीजल अलग किया जाता है। तो इस तरह की क्रिया जिन उद्योगों में की जाती हैं उन उद्योगों को क्या कहते हैं, एनालिटिकल इंडस्ट्रीज या विश्लेषण उद्योग। उसके बाद हम जो दूसरे उद्योग की बात कर रहे थे निर्माणी उद्योगों में, उनमें है प्रावर्धिक उद्योग या प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज। जैसे कि मैंने बताया चीनी का निर्माण होता है, क्या होता है, गन्ने को ले जा करके क्या किया जाता है, चीनी के उद्योग में मशीनों में डाला जाता है और पूरी प्रोसेसिंग के बाद क्या मिलती है हमें, शक्कर प्राप्त होती है, चीनी प्राप्त होती है। तो ये जो होता है ये होता है प्रावर्धिक उद्योग या प्रोसेसिंग उद्योग। और इसी में अगर हम सम्मिश्रण, जो तीसरा है सम्मिश्रण उद्योग की बात करें, इसे सिंथेटिक इंडस्ट्रीज कहा जाता है। इसमें क्या होता है, दो एलिमेंट्स या दो अलग-अलग तरह के प्रोडक्ट या रॉ मटेरियल को मिक्स करके या मिला करके क्या जाता है, एक नया प्रोडक्ट बनाया जाता है जिसको अलग-अलग कार्यों में इस्तेमाल किया जा सकता है। जैसे कि अगर हम एक उदाहरण लें तो एक अच्छा उदाहरण है जिप्सम और कोयला, इसको जोड़कर क्या बनता है? सीमेंट का निर्माण किया जाता है। और सीमेंट का उपयोग किसमें किया जाता है? सीमेंट का उपयोग जो है भवन निर्माण में किया जाता है। अंतिम हम निर्माणी उद्योग के अंदर देखेंगे तो इसमें देखते हैं संयोजन उद्योग यानी असेंबली इंडस्ट्री। इसमें क्या होता है, आप जैसे जानते हैं कि अगर एक आ, कार बनानी है, ठीक है, तो उस कार में जितनी भी टेक्निकल चीज़ें लगी रहती है या पार्ट्स कह सकते हैं हम उसे, उसके लगे होते हैं, वो किसी एक ही कंपनी के तो नहीं होते हैं, वो हर कंपनियों से आते हैं। जैसे टायर ही हुआ तो एमआरएफ का टायर फॉर एग्जांपल लाया, ठीक है। उसके बाद अगर आप उस कार की गियर देखें तो वो अलग होगी, ब्रेक शू देखें या ब्रेक सिस्टम देखें वो अलग होगी, जो ग्लास लगे हुए हैं वो अलग कंपनी की होगी। तो अलग-अलग उद्योगों से उसके उत्पादों को इकट्ठा करके फिर उन सभी उत्पादों को संयोजित करके जब एक सिंगल जो है उत्पाद उत्पादित किया जाता है तो वहाँ पे संयोजन उद्योग होता है या संयोजन उद्योग में इस तरह के कार्य होते हैं। और इसे हम उदाहरण से समझ सकते हैं। कौन-कौन से उदाहरण ले सकते हैं? साइकिल, इसके अलावा कार और ऐसी ऐसी कई चीज़ें हैं जिसमें इसका उदाहरण लिया जा सकता है। तो बच्चों इस तरीके से हमने गौण उद्योग के निर्माण उद्योग और रचनात्मक उद्योग दोनों को अच्छी तरीके से जाना है। अब हम आगे बढ़ते हैं तृतीय श्रेणी के उद्योग। इसमें क्या होता है, ये वे उद्योग जिन्हें हम सेवा उद्योग भी कह सकते हैं, ये वे उद्योग हैं जो कि एक इंडस्ट्री को हेल्प करते हैं उसकी स्मूथ फंक्शनिंग के लिए। स्मूथ फंक्शनिंग मतलब क्या होता है कि निर्विघ्न रूप से या बिना बाधा से उसका कार्य अच्छी तरीके से चले। इस तरीके के कार्य को हम रखते हैं या इस तरीके के उद्योगों को हम रखते हैं तृतीय श्रेणी में, जिसे हम सेवा उद्योग भी कहते हैं। जैसे इसमें लिखा हुआ है यातायात, बैंकिंग, बीमा, विज्ञापन, संग्रहण। अब जैसे कि बात आती है ट्रांसपोर्टेशन की, मतलब अगर वस्तु को एक जगह से दूसरे जगह में ले जाना है, उसकी समस्या आ रही है, तो यहाँ पर कौन मदद कर सकता है उद्योगों को? यातायात उद्योग मदद करेगा। अब अगर बात आती है कि पैसों की कमी की, तो लोन कौन देगा? बैंकिंग उद्योग के माध्यम से उस इंडस्ट्री को क्या मिल सकता है? लोन मिल सकता है। तो पैसे की प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। अब अगर सुरक्षा की बात आती है तो बीमा उद्योग मदद करेगा। इसके बाद अगर कम्युनिकेशन प्रॉब्लम आता है कि लोग उस प्रोडक्ट को नहीं जान रहे हैं, तो उस चीज़ के लिए कौन मदद करेगा?
एडवर्टाइजमेंट यानी विज्ञापन उद्योग उस चीज़ के लिए मदद करेगा। और अंतिम अगर हम देखें कि हमारे पास स्टॉक बहुत है, उद्योगों के पास जैसे रॉ मटेरियल का स्टॉक बहुत है, या उन्होंने क्या किया है कि प्रचुर मात्रा में अपना फाइनल गुड या अंतिम उत्पाद बना लिया है, लेकिन उनके पास रखने की जगह नहीं, तो यहाँ उनकी मदद कौन करेगा? यहाँ उनकी मदद करेंगे संग्रहण उद्योग। तो बच्चों इस तरीके से जो ये तृतीय श्रेणी के उद्योग हैं वो सेवा उद्योग कहलाते हैं और ये उद्योगों के तीसरे प्रकार होते हैं। तो बच्चों इस तरीके से हमने उद्योग और उद्योगों के प्रकार में डिटेल में अच्छे से जानकारी प्राप्त की है।